हेलो गुड मॉनिंग नमस्ते शश्यकाल आता आप कैसे हैं आप सब उम्मीद है अच्छे होंगे अगर आज है इंडिपेंडेंट्स टे तो सब लोग इंडिपेंडेंट्स टे मना रहे होंगे आप सब अपनी खुबसूरत से जंदगी में और मैं आप सब को सुना रही हूं मुकदर का सिक अंदर और आप सब सुनते रहे और सुनते रहे नहीं प्यार परसाते रहे उमीद है आपको इस्टोरी पसंद आ रही होगी जैसे भी आ होगे आप हमें कॉमेंट बॉक्स में अपना ओपीनियन लिखके बता सकते हैं तो चलिए जो अप्लोडिंग में थोड़ा सा डिफेक्ट रह गया था मैं उसको वहीं से कंटिणू करूंगी जहांसे डिफेक्ट रह गया था मतलब ठीक से क्लेरा बास नहीं आई थी तो मैं उसको इसमें एड करने हूं उसके बाद दन आगे मैं सुनाती हूं और एक अलगी अटिटीट में एट मारते हुए निकल जाती है अपने गाड़े में बैठती हो और वो निकल जाती है निकलने के बाद जो हमारी जो पिंकी होती है वो भी नराज होके वहां से चली जाती है और वहाँ से सुमीद तो निकल जाता है अगर तो तुम सबको मैं देख लूँगा तो कहता है साशवत की बिलकुल बाखोफी देख लेना हमें कोई जल्दी नहीं है वहाँ जो ये लोग खाते पीते हैं और वो अपने घर को जाते हैं मतलब वोस्टल को जाते हैं वहाँ पे जब वो साशवत जाता है और फिर अपने बिस्तर पे जब लेटता है तो उसको याद आती है मायूरी की मायूरी काफी ज़्यादा उसको याद आ रही होती है उसका वो फोन उठाता है और फिर सुचता है कि वो मायोरी को कॉल लगा है, फिर फोन रखता है, फिर उठाता है, फिर रखता है, वो ऐसे ही होस्टिल में घूम रहा होता है, तो रोहन और पूनित आते हैं, उसके पासर कहते हैं कि चल भाई, दो पैक लगाते हैं यार, मस्त पढ़ियां परंडेन उड वाग लेकर आया है, तो कहते है, शाषवत कि नहीं, मैं मेरे को नहीं पीना, तो कहते हैं, अरे कैसा है, तू कभी नहीं पी था, तो कहते हैं, हाँ, मुझे नहीं पीना, तुम लोग जाओ, वो वहीं पे सेडियों पर खड़े होके, बस सूच जा रहा होता है, कि ये सब क्य अजा है लेट होता है और हो टॉठाता है मिटेग की 50 की मिटेंग फिक्स हुई है और आप मिल लिजीचा तो कहते हैं तो ठीक है ऑगा का मैं जा करें मिल लूँगा वो तैयार होता है और नौ। कैहों यूर करें उसके होते हैं और उसकी मीटिंग होती तो वह अपना पैग उठाता है और तैयार होखें निकल जाता यह बहुते हैं वह प्लेंच सा एक लाइट ब्लूस श्यॹट बेंता है उस पें ब्लैक पैंट और अब पैशों में सलेपर होता है और पहन Ricky剛 काćता है और बैठने के बाद जो होटिल के अडरेस आया होता है वो वहां पर चाहता हूँ जैसे कि एंट्री होती है वहां पर शवत की वहां पर फिर से वो एक लड़की से टकरा जाता है फिर यूँ कहले कि बस कुछ अलगी हो जाता है जब शाश्वत उस लड़गी को देखता है तो हाई शाश्वत की आंके उस बेट हैर सी जाती है और उसकी सांसे थंब सी जाती है लड़के के ये घने लंबे बाल आंके मिर्गनेनी होड जो होते हैं बहुत पतले जैसे फूल की पं इतार और इसकी पॉस्नालिटी उसे एक अलगी रूप दे रहा होता है ये सब कुछ मला के देखते हुए जो शाश्वत होता है एकदम होते हैं कि मंद्र मुक्द हो जाता है और वो उसको आखे भर के देखता है जैसे ही उसका ध्यान तूटता है वो बोलता है कि सॉरी सॉर इसले बार ऐसा हुआ होता है कि कोई लिड़की उस पर कोई रियाक्ट नहीं की होती है उसको देख के अलग सा उसको फील नहीं देलाई होती है फिर जो हमारे शाश्वत जाते हैं बार बार उसको मुड़के देखते हो जाते हैं और उसके जो फ्रेग्निंस होती है उसको मै फिस्ट फ्लोव पे जाना है तो वो किते के लिफ्ट से राइट लीन है वो वो किते ठीक है तेंक्यू और वहां पे जाता है वो लिफ्ट में खड़ा होता है तब तक बूओ लड़की उसके साथ आकर खड़ी हो जाती है और जो हमारे शाश्वत बाबू होते हैं वो फुल लॉन चेक आउट मारते हैं उस बंदी को और वो उसके पैरों से घूरते हुए उसके सर तक आते हैं तब तक उनके नाकों से ब्लड आता है और ब्लड आते ही उनका सर घूमने लगता है और वो चीक मारते हैं, तो जो हमारी मैडम होती है, उनके जो ड्रेस होता है, वो हो जाता है, खराब और बो जब छीक मारते हुए जो अनकिया फेस होता है जब वो गरता है तो उसके चेस साइड गरता है और मतलब बो अलगी सिच्वेशन हो जाता है जिसके हाथों में पुके होता है और वो किसी कोई थिंग मिलने जा रहे होती है है और हमारे शाश्वद बाबु ने कर दिया होता है खराब टोटली खराब तो मलते हैं शाश्वद जो होता है mistake कर देता है वहाँ पर और उसके mistakes कुछ ऐसे होते हैं कि वो mistake जान पूश के तो नहीं करता है मगर उससे हो जाती है वो जो चीक मारता जो उसके नुज में बलीड आया होते है वो उसके कपड़ों पे उसके छीटी जा पड़ते हैं जिसके वजह से बन्दी होती है आप शार्म वैंसे पे उसको टच्स टच कहा होता है वह भी उसको टिस्ट अब कर गार था धी कि ये थूम नहीं फीर sampah ते attitudes आप वो मुझे मैं जान बुझ कैसा कुछ नहीं किया तो कि तुम इडियट हो क्या तुमको दिखता नहीं है तुम एक ऐसा लड़की को साथ पीश रहना चाहिए तो जैसे ही शाष्वत उसको थोड़ा सा गूर के देखता है तो थोड़ा सा वो नजरों को नीचे करते हुए जो ल साथ बीहेव करना चाहिए डिसकस्टिंग और जैसे लिफ्ट रुकती है वो चली जाती है वाश रूम की तरफ और अधर शाष्वत जो होता है वो निकल जाता है अपने जो क्लाइंस होते हैं उनको मिलने तो महां पे जब पहुंचता है तो महां पे पूचता है कि क्या यह नहां पे ही पार्टी चल रही है तो किती है कहते हैं कि हां तो बट आपको मिलना किसे है तो वो बताता है कि मुझे जैवंत से मिलना है और आम बता दीजिए कि शाष्वत आया है तो कहते हैं कि ठीक है तो जैसे ही जाकर बोलते हैं तो जैवंत जो होते हैं सुनते हैं कि शा ने मत्चा उनको बाहर के क्यों रखा हुआ है मैं लेने जाता हूं वह जैवन चाहते हैं और देखते हैं बाहर साश्वद बड़े उसके साथ शांत लाज़र के साथ खड़ा होताई वेट कर रहा होता है और कहता कि जब वो जैवन देखता है पहले तो वो उपर से नीचे तक देखता है और उनको ऐसे आखों से देखता है जैसे कि इतना मामूली से इंसान मतलब शानाया येश्वन येश्वर्धन शास्वत अगरवाल है तो उसको दमाग में सारी चीज़े जब रिपीट हो रही होती है तो सोच रहा हो थै कि ये क्या है तो फिर उसको जाता है और उसको गड़े लगाता है कि तह कि मुझे लगा कि कोई एक राइस जादा आएगा जो स्कूर्पूट में बड़े महेंगे कपड़ों के साथ बड़े स्टाइल और रोबाब के साथ आएगा ये तो एक महमुली सा सिंपल सा इंसान सामने दिख जा है जो जैवंत होता है ये चीज ये श्वर्दन को बोलता है मतल अब जरूरी है कि मैं इतने महेंगे कपड़े पहन के आऊंगा तो ही मेरी वैल्यू होगी तो किदर नहीं नहीं हसते वे वो बोलता है फिर वो पूछता है कि वहाँ पर जो पास में उसके जो कोलिक्स होते हैं उसे पूछता है कि कंचन कहा है तो सर वो अभी तो यहीं तो कि वो सासवत सर के लिए वो बुके लेने नीचे गई थी अभी तेखाई नहीं तो यहीं लटकी भी न तब तक उदर से जो कंचन होती है भागते हुए आती है और जैसे ही आके खड़ी होती है सौरी सर सौरी मैंने फुरा सा देरी हो गए और कि दे कि फिर जैसे उसका देह जाता है कंचन का कि यह यहां पर तुम यहां क्या कर रहे हो और तुम्हारी क्या यहां ज़रूरत है तो जब जैवन पूछता है कि क्या तुम जानती हो तो यहां सर यह लिफ्ट में मिला तो और इसने पूरा मेरा ड्रेस क्राप कर दीता है जिसके बचे में लेट होगी तो भूह कहता है तो कहता है कि ज्यवत होता है कि मिलो यह शाश्थ्वत है जब ऊचले लिए भाई शॉनती है उसके होश उड़ आतु तो उड़ जाते पर कहते है कि क्या यह ए यह श्यूत निस्टे कौहतی है कि हाँ ये शास्वत हैं तो फिर भोलता है कि जैवन जी मैंने जो काम बोला था उमीद है आपने कर दिया होगा तो कहते है कि हाँ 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 पैलकmile क्यों नहीं मैंने तो पहले बूला था आप जो बोले बुसर आखों पर आपकी हुकम रखी जाएगी तो कहते हैं कि हाँ तैंक यू तो वहां से इस बात को थोड़ा सा ना तवज्द देते हुए वह जो बुकेल आई होती है कंचन उनको देती है कि तीक सुरी सर मैंने आपको पहचाना नहीं है तो जो साश्वत होता है कि कोई बात नहीं गलतियां हो जाती है और उसको अब थोड़ हमत आ चुकी होती है शाश्वत को वो बड़े पैर से और घूरे जा रहा होता है कंचन को कंचन थोड़ा सा ओक्वर्ड होते हुए उसको थोड़ा सा मतलब अलग सा लग रहा होता है तो फिर से हमारे शाश्वत जो होते हैं वो थोड़ा सा अब नजरों को अठा के अपरे क की बड़ा एक पार्टी एंटे चल रहा होता है और उनको जो जो जए बंद होते हैं वो लेकर जाते हैं सबसे मिलवाते हैं अपने पूश्चम में क्वांट मिलवाते हैं के बीट्श और सॉट अगरवाल तो जब शवाष नां सुनतां तो कहते नहीं शनाया यश्वर्धन शाष्वत अगरवाल मेरा नाम है तो इतना बड़ा नम तो कहते हैं जो शाष्वत होते हैं तो कहते कि हाँ आपर नाम इतना बड़ा है इसलिए बड़ा है क्योंकि जो यश्य लगा हुआ है वो यश्य मेरी मा का नाम है और जो वर्धन है वो मेरे पता जी गानाम है और शास्वत जो है वो मेरे दादाजी ने रखा था और और तो सरनिम अकरवाल और ये पर ये शनाया कौन है तो वह वहां पर शास्वत कुछ नहीं बोलता है और कि इसको डिस्क्राइब करना है अब इसमें टाइम है तो शास्वत आगे इस बात को छोड़ते हुए आगे अधिज़ सयनाया यैस्वर दन शास्वद अंगरवाल यह से मिलते हुए सबसे बात करता है सबसे मन सब कुछ इविंट शरू होता है तो जैवंद से जो उसने बोला होता है तो जैवंद ने एक कड़ी भेजिय होती है। उस कड़ी में कुछ लोग होते हैं उस पार्टी में बलाए जाते हैं तो फ्रेंट से यहां से अब वो हमारे स्टोरी चलो होती है जो मैंने एक अलग स्टोरी से उठा के थोड़ा सा टचप अलग फील कराते हुए जो किया था अब यहां से थोड़ा सा गीम चेंज करते हैं तो उम्मीद है आपको यह टोस्ट पसंद आएगा तो वो गाड़ी बिजवाता है जैवंत और उस गाड़ी में कुछ लोगों को ले के आया जाता है तो उस गाड़ी में मतलब कुछ लोगों को एड़ करके लाया ज वो बताने के लिए कि अब वो जो है क्या है वो अपने जिंदगी में क्या है रियल जिंदगी में क्या है वो ना चुपाते हुएं अब चाते हैं कि जो उनके खास हैं वो उनके बारे में जाने तो वो और कोईने उनके कुछ फ्रेंड्स गिने चुने होते हैं जैसे की जैस और विवेक और रोहन पुनीत राजिश और अनुराग और मयूरी की जो फ्रेंट होती है मनिशा उसको सब लोगों को उस इवेंट में बुलाए होते हैं तो जो जैवन्त होता है मैं प्लीज में चाहूंगा क्योंकि अभी तक किसी को भी ये नहीं पता होता है कि शास्वत का पूरा नाम क्या है तो हाँ पे शनाया ये शवर्थन शास्वत अगरवाल के नाम से संबूदित करते हुए शास्वत को स्टेज पे बुलाया जाता है तो शास्वत उटके जाने लगता है सिंपल सा एक प्लेन चप्फल और नॉर्मल सा पैंट ब्लैक कलर में और एक लाइट ब्लू शुट पहन के बालों को शेट किया हुआ और वहां पर जाके फोडेम पर खड़ा होता है फोडेम पर खड़ा होके वह एक इंटर्व्यू देना जा रही होता है मतलब एक इस एक स्पीच देने जा रहा होता है जो सारे हमांके बहुत बड़े मीडिया зовут वागेरा आए हुए होते हैं जो उसकी न्यूस को कवर कर रहे होते हैं और उसको टैली कास्ट भी कर रहे होते ह हैं तो वहां पहेत्जब मेईूरी देखती है कि वहोडियम पर इतना वड़े नामस को समसभी करते हुए इसके इतना में कास इसके इतना बड़ा नाम जितना है यह भी बड़ा होता तो यहँ यहं पे जो हमारे जो ये शाश्वत होते हैं वो कहते हैं कि उमीद है आप सब मुझे यहां देखे चौक गया होंगे और कुछ लोगों को तो समझ में भी नहीं आ रहागे मैं यहां पर क्या कर रहा हूँ तो मैं बता दू कि मैं शनाया ये शवर्धन शाश्वत अगरवाल हूँ और अगरवाल कंपनीज का फ्यूचर सीयो तो जब यह बत सुनती है मैयोरी और विवेक का है तो होसो उड़ जाते हैं यह यह कहले कि तोत्ते उड़ जाते हैं तो फिर ऐसे देखके और फिर वो ऐसे ही आगे बोलना स्टार्ट करता है हां पे रोहन पूनीत और राजेश और अनुराग यह सब उनके दमागे पुर्ज़े हले होते हैं क्या यह अगरवाल कंपनीज मतलब हम सब के बीश रहरा था हमें पता ही नहीं था वो सब लोगों का यह रियक्शन होता है मनीशा भी थोड़ा सा हैरान होती है कि यह कैसे हुआ अगर यह अगरवाल कंपनीज का मालिक है तो इतने दिनों से ऐसे तो चलिए मैं अपने फ्रेंड्स की थोड़ी सी मदद करते हुए थोड़ा सा उनको उनकी चीज़ों को ना बताते हुए ना ही समझाते हुए उनके कॉम्प्लिकेशन को सुलजाते हुए इतना मैं कॉम्प्लिकेटेड नहीं करूँगा तो मैं सबसे मल के बहुत खुश हूँ और मुझे लगता है कि जिन्दगी में कभी कभी न थोड़ा तेड़ा पन जरूरी है और ये एक्सपीरियंस मेरे सबसे वेस्ट एक्सपीरियंस है जिस काम के लिए मैं यहां पे भीजा गया था मैंने बाखोवी काम ने भाया है और मेरी मा येशी येशी शासत अगरवाल बहुत ज़्या खुश है तो मैं और मेरे पता जी वर्धन अगरवाल वो बहुत ज़्यादा खुश है तो उनके आशीवाद से मैं यहां तक पहुँच पाया हूँ उनके लाइफ टेलिकास को उनके पता जी उनकी माता जी उनके दादा जी भी होते हैं वो सब देख रहे होते हैं उनकी बहन उनके भाई मतलब जो शासवत की फैमिली होती है वो सब लोग देख रहे होते हैं ऐसे स्पीच देते हुए और जैसे ये जो भाई उनके होते हैं मतलब यह कहले कि उनके अपने भाई नहीं होते हैं उनके जो चाचा होते हैं उनके लड़का होता है अब वो उनके पता के एक लौते वारिश होते हैं जो शास्वत होते हैं और शास्वत आखर शास्वत क्यूं है वो तो स्टोरी में आगे पता ही चलेगा यह सारी बाते करने के बाद मेडिया कवर करने लगती है जैसे तैसे ज शानिया ये शवर्दन साशत अगरवाल है तो सब के हूस और चेरे के रंग उड़े होते हैं वो नीचे आता है और अपने फ्रेंड्स के पास जाता है और मयूरी को ऐसे क्रॉस करते वजाता विवेक उसको देखता है उसके यहां के खुली खुली रहती है नो एक्स्प्रेश महाजरा यार बता दो जरा मनीशा वगेरा सब लोग उसके में यह सारे चीजों को जानना चाहरे होते हैं और हमारी जो कंचन होती है वो ऐसे जो सहस्वत को देखती है कि यहार क्या इंसान यार मतलब क्या इंसान है बट उसके यह इंसानियत को देख के कहीं ने कहीं अब कुछ ना कुछ तो गड़बड हो नहीं है क्या ही गड़बड होना है तो हमारी कंचन आती है और जैवंद बोलती है कि कंचन तुम सीफली शास्वत को उसके होस्टल सोड़ो तो कहते हैं उनके फ्रेंस कहते हैं कि हम हम भी चलेंगे उनके हम घ्लेव ह coughing जाओफर तो किया है तो कम प्हेंजिक एंद हम जाँख रख साल दो किया है । Ebola इसम्नम करेन थैus लोना मीरे प्रेंगे कि तो पिल्कु तो सब को बोलते हैं और वो जो निकेश्याम्वात कुल लेके जो सास्वत होते हैं चल लेते कंचन के साथ यहां पर मायोरी और विवेक का हूस उड़ा हुआ होता है अब क्या होगा आगे इनके जिंदगी में क्या रुख मुड़ेगी तो आगे जानते तो हमारी कंचन बैठाती हैं और उन सब को गाड़ी के साथ मतलब आराम स से बड़े कमफ़टेबल से उनको उनके होस्टल के सामने छोड़ती हैं छोड़ने के बाद वो सास्वत को एक बार बाय कहती हैं और कहती हैं कि सर फर मिले गया तो किते हैं सास्वत बोलता है कि हाँ जरूर तो इदर उसके फ्रेंट्स उसको छेडने लगते हैं हाँ जरूर जरूर और ये सब माजरा का क्या है यार तो देखते हैं फ्रेंट्स आगे क्या होता है तो मिलेंगे अगले एपिसोड में बाई टेक केर